नमस्कार बहुत बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं प्राइम टीवी मुस्कुराती भी राजधानी की शाम अब भुजी भुजी सी लगने लगी है हजरत गंज अमीनावाद चार बाग की जिन सडकों पर लोगों का मेला लेगा रहता था आज वहाँ सननाटा पसरा हुआ है वज़ा से आप सब वाकिफ है करोना जी हाँ करोना वारस यूपी में अपना कहर बरपा रहा है खासकर लखनों में पेशेंट दिन बादिन बढ़ते जा रहे हैं ऐसे में बीजेपी के तमाम बड़े नेता कम्यूनिटी किचन चला कर लोगों तक खाना पहुचा रहे हैं ताकि कोई भी वेक्ति भूका ना रहे इस मामले में मेर संयुकता भाटिया भी कहीं से पीछे नहीं दिखाए दे रही हैं वो भी लोगों तक हर जरूरत की चीज़ पहुचा रही है सायूकता भाटिया अपने साथ कुछ लोगों को लगातार जोड रही है ताकि वो उनकी मदद से ऐसे गरीब वर्तक खाना बहुचा सके प्रोना वाइरिस का प्रकोब दिन परती दिन बढ़ता जा रहा है ऐसे मेर सायूकता भाटिया की तरफ से एक पहल की गई है और वो हर घर से पाश लोगों का भोजन लेती है और ऐसे ही उन्होंने कितने लोग जोड़े है आईये उनसे जानते हैं ये बेहत एक सरहानिये पहल है एक छोटी सी पहल, क्योंकि Community Kitchen तो हमारा चली रहा है और बराबर हजारों व्यक्ति तक भोजन हमारा Community Kitchen के द्वारा, नगर निगम के द्वारा दिया जा रहा है और जिन बस्तियों को चिन्दित किया गया है, जहां पर ऐसी इस्तिति है कि वो लोग बाहर भी नहीं निकल सकते और उनके पास राशन नहीं है ऐसे व्यक्तियों तक भोजन पहुचाया जा रहा है लेकिन प्रदानमंत्री जी ने एक अपील की थी कि पांच व्यक्तियों को आप पोशिश करें कि उनको भोजन खरा सके तो मैं जिस कालोनी में रहती हूँ, यहां पर मैंने अपने कालोनी के सौ लोगों को जोड़ा है और वो लोग पांच प्रकट प्रति दिन हम अपने हां से बना कर हमें देते हैं उनको कलेक्ट करके मैं उनको पैकिंग का सामान देती हूँ और वो मुझे खाना बना कर रखते हैं, मैं उनकी हां से कलेक्ट कराती हूँ और फिर इस खाने को मैं उन बस्तियों तक भेजती हूँ जहां पर खाना, जहां खाने क्या उशकता है तो यह एक छोटी सी पैहल है, उन लोगों को जोडने की पैहल है ताकि जो ऐसे लोग भी हमारे साथ जुड़ें, जो उनके मन में भावनाए हैं लेकिन वहां तक पहुंच नहीं पाते हैं, तो एक छोटा सा फ्रियास किया है जिसमें मुझे मेरे साथ लोग जुड़े हैं, मैं उनको बहुत बहुत धन्यवादे है बेहत मैडम, यह बहुत ही सरहानिये पैहल है, लेकिन और लोगों से क्या अपील करना चाहती है मैं अपील करना चाहती हूं कि हर व्यक्ति इस समय लगा हुआ है, हर व्यक्ति कुछ न कुछ कर रहा है अपने हिसाब से कोई पैसे से कर रहा है, कोई तन से कर रहा है, कोई मन से कर रहा है लेकिन यह पैहल एक जो इस तरह की पैहल है, जिसमें हम मन से जुड़ते हैं तो ये अगर इसमें जुड़ें और अपने अपने महले में इस तरह का लोग प्रयास करें और उन तक महुच जाएं तो ये बहुत बड़ी बात होगी तो हमाई साथ मौजूद थी मेर से मुक्ता भाकिया जी कामरान विदेन के साथ रहान वारती लखना हो